नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। भगवान shri krishna कहते हैं कि जिसका जन्म हुआ है उसकी मृत्यु भी निश्चित है, लेकिन मनुष्य जीवन और मरण के समय अपने परिजनों और मित्रों को ऐसी यादें दे जाता है जिन्हें उनके परिजन और मित्र कभी भूल नहीं सकते। मनुष्य की मृत्यु के बाद वह अपनी सभी वस्तुएं इसी दुनिया में छोड़कर चला जाता है, लेकिन मृत व्यक्ति के परिजन और मित्र इन्हीं चीजों को उनकी यादें मानकर अपने पास रख लेते हैं और उनका प्रयोग करते हैं। लेकिन वे ये नहीं जानते हैं कि शास्त्रों में मरे हुए मनुष्य की वस्तुओं का इस्तेमाल करना पूरी तरह से वर्जित माना गया है। Garud puran के अनुसार प्रत्येक मनुष्य की ऊर्जा उसकी वस्तुओं से हमेशा जुड़ी हुई होती है, फिर चाहे उस व्यक्ति की मृत्यु भी क्यों न हो जाए। जब भी कोई व्यक्ति उस मृत व्यक्ति की वस्तुओं का उपयोग करता है तो मृत व्यक्ति की आत्मा असंतुष्ट हो जाती है और फिर वह आत्मा इसी दुनिया में भटकती रहती है। मृत व्यक्ति की आत्मा कभी भी मोक्ष की प्राप्ति नहीं कर पाती। Garud puran में मृत व्यक्ति की ऐसी तीन चीजों के बारे में बताया गया है जिन्हें भूलकर भी कभी इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, अन्यथा वह आत्मा दूसरे शरीर में प्रवेश नहीं कर पाएगी और इसी मृत्यु लोक में भटकती रहेगी। कई बार यह मृत आत्माएं उस व्यक्ति को परेशान करने लगती है जो उसकी चीजों का उपयोग करता है। तो चलिए जान लेते हैं Garud puran के अनुसार मृत व्यक्ति की कौन सी वस्तुओं का उपयोग मनुष्य को नहीं करना चाहिए। सबसे पहली बात, मृत व्यक्ति के वस्त्र। Garud puran के अनुसार मृत व्यक्ति के वस्त्रों का कभी उपयोग नहीं करना चाहिए, उन्हें भूलकर भी पहनना नहीं चाहिए। ऐसा करने से मृत व्यक्ति की आत्मा उस व्यक्ति से जुड़ जाती है जो उसके वस्त्रों का प्रयोग करता है। मृत व्यक्ति की नकारात्मक ऊर्जा उस व्यक्ति को सताने लगती है जो उसके वस्त्रों का प्रयोग करता है, जिस कारण से वह व्यक्ति मानसिक और शारीरिक रूप से कमजोर हो जाता है। उस व्यक्ति को अपने मृत परिजन की ऊर्जा का एहसास होने लगता है। इसलिए मृत व्यक्ति के वस्त्र कभी पहनने नहीं चाहिए। मृत व्यक्ति के वस्त्र हमेशा दान करने चाहिए जिससे उसकी आत्मा को शांति प्राप्त हो, अथवा इन वस्त्रों को नदी में प्रवाहित कर देना चाहिए, किंतु उनके वस्त्रों को भूल से भी पहनना नहीं चाहिए। दूसरी बात, मृत व्यक्ति के आभूषण। Garud puran में कहा गया है कि मृत व्यक्ति के आभूषण उसके कपड़ों की तरह ही नकारात्मक ऊर्जा के स्रोत होते हैं। मृत व्यक्ति को अपने गहनों से, वस्त्रों से कई गुना अधिक लगाव होता है, क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति आभूषणों को स्वयं को सुंदर दिखाने के लिए पहनता है। लेकिन जब व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है, उसका उसके आभूषणों के प्रति लगाव कम नहीं होता है और जो कोई भी उसके आभूषणों को पहनता है, मृत व्यक्ति की आत्मा असहज महसूस करती है। वह आत्मा उस व्यक्ति को मानसिक तौर पर परेशान करने लगती है जो उसके आभूषण पहनता है। आत्मा मोक्ष की राह पर न जाकर इसी मृत्यु लोक में अपने ही परिजनों को परेशान करने लगती है। इसलिए मृत व्यक्ति के गहनों का कभी प्रयोग ना करे, इन्हें संभाल कर रखे अथवा इन्हें बेच दे, किंतु उन्हें कभी ना पहने।
व्यक्ति की मृत्यु के बाद आप उन आभूषणों को गलाकर नए आभूषण बनवाकर पहन सकते हैं अथवा किसी मंदिर में दान कर सकते हैं। तीसरी बात, मृत व्यक्ति की घड़ी कपड़ों और गहनों की तरह ही घड़ी एक मृत व्यक्ति की प्रमुख ऊर्जा का स्रोत होती है। Garud puran में घड़ी के बारे में नहीं बताया गया है, किंतु वास्तुशास्त्र में इसका कथन मिलता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार घड़ी मनुष्य के शरीर से जीवन भर जुड़ी हुई होती है और जो चीज किसी मनुष्य के साथ जीवन भर जुड़ जाती है उसकी ऊर्जा उस वस्तु में समाहित हो जाती है। इसलिए किसी भी व्यक्ति के मृत्यु के पश्चात उसकी घड़ी को कभी पहनना नहीं चाहिए। इस घड़ी का प्रयोग करने से व्यक्ति को कई प्रकार की नकारात्मक ऊर्जाओं का सामना करना पड़ सकता है। ये घड़ी उसके जीवन में बुरा समय भी लेकर आ सकती है। इसलिए मृत व्यक्ति की घड़ी को कभी पहनना नहीं चाहिए। ऐसी घड़ी को आप याद समझकर अपने घर में संभाल कर रख सकते हैं, लेकिन उसे अपने शरीर पर धारण ना करें। तो दोस्तों, ये थी वह तीन चीजें जो मनुष्य को भूल से भी मृत व्यक्ति की पहननी नहीं चाहिए। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को Like करें, Comment में जय shri krishna अवश्य लिखें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।